Introduction to Scorpions. Scorpions arachnids हैं जिनके अंदर जो टेल है उसके लास्ट पे एक वैनम ग्लैंड मौजूद है, एक स्टिंगर मौजूद है, जिसकी मदद से ये अपना वैनम अपने प्रे की बॉडी के अंदर इंजेक्ट करते हैं। उसके बाद हमने ये देखा कि जो स्कॉर्पियन वैनम है ये एक पॉइजनस मटेरियल है। स्कॉर्पियन बाइट हाईली पेनफुल होती हैं और स्कॉर्पियन बाइट के फौरन बाद हमें मेडिकल ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ती है। अब अगर हम स्कॉर्पियन वैनम की कंपोजिशन की बात करें तो इसका जो वैनम है उसके अंदर बहुत सारे डिफरेंट कंपोनेंट्स मौजूद हैं, लेकिन ख़ास तौर पर इसके अंदर जो पेप्टाइड्स हैं वो ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं। इसके वैनम के अंदर डिफरेंट किस्म के पेप्टाइड्स हैं। इसके अंदर लॉन्ग चेन पेप्टाइड्स हैं, शॉर्ट चेन पेप्टाइड्स हैं और इंटरमीडिएट साइज के पेप्टाइड्स मौजूद हैं। आमतौर पर यह ख्याल किया जाता है कि जो शॉर्ट चेन पेप्टाइड्स हैं ये मेडिकली ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्कॉर्पियन वैनम एक तरफ तो टॉक्सिसिटी का सबब बनता है, लेकिन रिसर्चर्स ने अपनी रिसर्च से ये बात साबित की है कि जो स्कॉर्पियन वैनम है इसके अंदर ख़ास तौर पर जो लो मोलेकुलर वेट पेप्टाइड्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं और मेडिकल साइंसेस के अंदर ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं। हमने ये डिस्कस किया कि ख़ास तौर पर स्कॉर्पियन की फैमिली बुथिडी के जो Scorpions हैं ये हाईली पॉइजनस हैं। स्कॉर्पियन वैनम को मुख्तलिफ डिजीजेस की ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ख़ास तौर पर कैंसर की ट्रीटमेंट के लिए। अब कैंसर की बहुत सारे इकसाम हैं, तो कैंसर की जो मुख्तलिफ इकसाम हैं उनको कंट्रोल करने के लिए मुख्तलिफ किस्म की जो मेडिसिन्स बनाई जाती हैं उनके अंदर स्कॉर्पियन वैनम, स्नेक वैनम और स्पाइडर वैनम के जो पेप्टाइड्स हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है। दुनिया के अंदर अगर हम सबसे कीमती बायोमटेरियल की बात करें, वैनम की बात करें, तो वो स्कॉर्पियन वैनम है। स्कॉर्पियन वैनम बहुत महंगे दामों खरीदा जाता है। अब स्कॉर्पियन वैनम को कौन खरीदता है? स्कॉर्पियन वैनम को वो कंपनीज जो कि फार्मास्यूटिकल से रिलेटेड हैं जो कि मेडिसिन्स बनाती हैं, ख़ास तौर पर जो कैंसर की मुख्तलिफ मेडिसिन वो वैनम को परचेज करती हैं। अब स्कॉर्पियन वैनम को कलेक्ट कैसे किया जाता है? स्कॉर्पियन वैनम को कलेक्ट करने के मुख्तलिफ तरीके हैं। इनमें जो एक इम्पॉर्टेंट तरीका है जो कि कॉमनली यूज किया जाता है स्कॉर्पियन वैनम कलेक्शन के लिए, वो इलेक्ट्रिक मेथड है। इसमें हम लो वोल्टेज करंट इस स्कॉर्पियन की बॉडी, इसकी जो टेल है उसके ऊपर अप्लाई करते हैं, आमतौर पर 20 मिली वोल्ट। अब जब हम 20 वोल्ट का करंट स्कॉर्पियन की टेल के ऊपर लगाते हैं तो स्कॉर्पियन गुस्से में आके अपना वैनम इजेक्ट करता है। रिसर्चर्स इस वैनम को मुख्तलिफ जो वाइल्स हैं उनके अंदर कलेक्ट कर लेते हैं और स्कॉर्पियन वैनम हासिल करने के लिए Scorpions को रेयर करना पड़ता है। बहुत सारे रिसर्चर्स ने Scorpions को अपनी लैब्स के अंदर रेयर किया। स्कॉर्पियन कैनाबलिस्टिक है, इनको रेयर करते वक्त इस चीज का ख्याल रखा जाता है कि एक से ज्यादा स्कॉर्पियन को एक जगह पे इकट्ठा ना रखा जाए क्योंकि ये एक दूसरे को खा जाते हैं। उसके बाद जो Scorpions हैं उनसे जब एक वक्त में हम वैनम हासिल कर लेते हैं, फिर उनको 10 से 15 दिन हम फूड देते हैं, लेकिन उससे वैनम कलेक्ट नहीं करते। 15 से 20 दिन के बाद वो दोबारा से वैनम तैयार कर लेते हैं। 15 से 20 दिन के बाद हम दोबारा से उनसे वैनम कलेक्ट कर सकते हैं। और आमतौर पर यह देखा गया है कि जो स्कॉर्पियन वैनम है इसकी प्रोडक्शन गर्मियों के अंदर ज़्यादा होती है, सर्दियों के अंदर वैनम प्रोडक्शन बहुत ही कम हो जाती है। उसके अलावा जो स्कॉर्पियन वैनम जब हम कलेक्ट करते हैं तो वैनम कलेक्शन का जो मेथड है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जो मेथड ऑफ कलेक्शन है ये स्कॉर्पियन वैनम की क्वालिटी को मुतासर करता है। तो Scorpions वैनम ग्लैंड रखते हैं जो कि इनकी टेल के अंदर मौजूद है, वैनम प्रे को इमोबिलाइज करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। स्कॉर्पियन वैनम के अंदर बहुत सारे डिफरेंट कंपोनेंट्स, लेकिन उसके अंदर जो पेप्टाइड्स हैं वो ख़ास तौर पर इंपॉर्टेंट है, ख़ास तौर पर लो मोलेकुलर वेट पेप्टाइड्स। इन लो मोलेकुलर वेट पेप्टाइड्स को मुख्तलिफ किस्म की जो मेडिसिन्स हैं ख़ास तौर पर कैंसर की ट्रीटमेंट के लिए उनको वैनम से अलहदा किया जाता है और उनको मेडिसिन बनाने के अंदर इस्तेमाल किया जाता है।